आज हमारा लास्ट टॉपिक है थर्ड लेसन का जिसमें हमें पोटेंशल एनर्जी निकालनी है किसके लिए एक डाइपोल के लिए जब डाइपोल को किसी युनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फिल्ड में इन्फिनिटी से लेकर आते हैं तो जितना वर्क डन हुआ वही वर्क डन उ एनर्जी के फॉर्म में सेव हो जाता है या फिर स्टोर हो जाता है उसी एनर्जी को हम बोलते हैं पोटेंशल एनर्जी ओफ एन इलेक्ट्रिक डाइपोल इन इलेक्ट्रिक फिल्ड तो आज का हमारा यही टॉपिक है पोटेंशल एनर्जी का फॉर्मुला हम डिराइप करन योनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड तो आज का टॉपिक हमारा ये है अब हम सबसे पहले क्या देखते हैं कि जैसे पोटेंशल एनर्जी हम चार्ज के लिए निकालते हैं किसी योनिट पॉजिटिव चार्ज को अगर इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट हम इन्फिनिटी से उस फील्ड में लेकर आ रहे हैं तो जितना वर्क उसको लेकर आने में हुआ वही वर्क जो है वो एनर्जी की फोम में उस इलेक्ट्रिक फील्ड में स्टोर हो जाएगा तो अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, electric dipole की बात कर रहे हैं, हम अभी charge की बात नहीं कर रहे हैं, एक electric complete dipole की बात कर रहे हैं जिसके अंदर plus q charge भी है और minus q charge भी है, अगर इस complete dipole को हम infinity से लेकर आते हैं, electric field में, और वो भी electric field के against हम उसको लेकर आ रहे हैं, तो जितना वर्क हुआ वही वर्क होगा potential energy किसके लिए electric dipole के लिए तो diagram देख लेते हैं ये एक हमने uniform electric field बनाया है जिसके direction ये है अब यहाँ पर हम infinity से एक electric dipole को लेकर आ रहे हैं ये मान लो from infinity from infinity इस infinity से हम electric field के against dipole को यहाँ लेकर आए हैं electric field में AB हमारे पास क्या है dipole है यहाँ force लगता है यहाँ भी force लगता है और एक net force हो जाता है zero, torque भी produce होता है लेकिन वो तो बात पहले की थी अभी हम किसकी बात कर रहे हैं सिर्फ potential energy की बात कर रहे हैं तो work done क्या हो रहा है जब उसको हम infinity से electric field में लेकर आ रहे है बस उसी को ही हम क्या लिखेंगे potential energy लिखेंगे तो सबसे पहले हमें work done निकालना है अब dipole को लेकर आ रहे हैं तो सबसे पहले इस तरफ हम लिखते हैं plus q charge यह लिखते हैं minus q charge b point पर located है plus q a point पर है minus q तो जैसे ही infinity से हम इस dipole को लेकर आ रहे हैं तो यह जो distance है वो मानलो d तो minus q charge को plus q charge के comparison में ज़्यादा distance कवर करनी पड़ती है from infinity मानलो यहां से हमने start किया है तो minus q charge आया है यहां तक लेकिन plus q charge कहां तक है b point तक है तो अगर minus q charge ने distance ज़्यादा तय की है ज़्यादा distance तक आया है तो उस पर जो work done होगा वो भी ज़्यादा होगा लेकिन क्योंकि यह minus q charge है इसलिए जो work आयेगा वो minus में आयेगा तो अब हम work done निकालते हैं सबसे पहले minus q charge के लिए तो minus q charge के लिए जो work होगा w1 वो कितना आयेगा सबसे पहले तो work निकालते हैं उसका formula अपलाई करते हैं force into displacement force का formula क्या होगा minus q charge पर जो force लगेगा वो force है minus q e यह formula हम किस से derive करते हैं electric field का एक formula है f upon q इस formula से अगर हम force के बात करें तो q e हमारे पास force आता है अगर minus q charge है तो minus q e plus q charge है तो plus q e force अपलाई होगा तो यहाँ पर plus q है तो इस पर force अपलाई होगा अभी हम बात कर रहे है minus q charge को infinity to हम ले कर आते हैं electric field में electric field के against तो कितना work हुआ वही work हमें निकालना है force into displacement force हमारे पास है minus q e and displacement हमारे पास है d then q d को हम कितना लिखते हैं यहाँ जो q d है वो है dipole moment तो work equals to minus p e यह हमारे पास equation आती है first यह जो work done हुआ वो minus q charge के लिए है और कितना आता है work done minus p e यह हमारे पास first equation आती है अब हम बात कर रहे हैं कि जितना work हुआ वही energy यानि potential energy के form में store होता चला जाएगा अब जैसे हमने minus q के लिए work निकाल लिया है तो यही क्या है potential energy है minus q charge के लिए तो इसको हम represent करते हैं u 1 से यह हमारे पास equation आ गई second अब दूजरी बात हमने इसके previous वीडियो में की थी इसके previous वीडियो में हमने work done निकाला था जब हम external work करते हैं external work का मतलब क्या है कि कोई dipole electric field के direction में है उसको zero degree से हम किसी भी theta angle पर ले कर जाते हैं या फिर हम theta angle से उसको किसी theta not angle पर ले कर जाते हैं then जो work हुआ वही क्या होगा कितना work आया था pe sin theta हमारे पास torque था then हमने उस पर d theta angular displacement लिखा था हमारे पास जो work आया था वो आया था pe 1 minus cos theta यह उसका final formula था तो वही work जो है वो एक और work यहाँ पर आयेगा जिसको हम u2 लिखेंगे तो u2 हमारे पास जो work आता है वो external work होता है और वो कौन सा work होता है जब हम dipole को ले कर आ चुके हैं infinity से electric field में और उसको हम क्या कर रहे हैं उस electric field में rotate कर रहे हैं theta 1 से theta 2 rotate कर सकते हैं या फिर 0 degree से किसी angle पर rotate कर सकते हैं या उसको हम कह सकते हैं कि theta से theta not हम rotate कर रहे हैं तो उसके rotation में जो भी work था previous video में previous जो topic है उसमें हमने derive कर लिया था उसका formula आता है pe 1 minus cos theta तो ये formula हो गया हमारे पास third equation जो external work है और ये work कौन सा था कि जब dipole को infinity से हम electric field में लेकर आते हैं तो उस time minus q charge जो है वो जादा distance कवर करता है तो as compared to q plus q उसके पास जो work होगा वो जादा होगा लेकिन negative में होगा क्यों? क्योंकि वो जो charge है वो negative है तो यहाँ पर work done जो आया वो energy की form में save हो गया और next हमारे पास जो work done आया वो भी energy की form में save हो गया अब इन दोनों energies को plus करेंगे तो यहाँ पर total work आ जाएगा dipole के लिए या पिर potential energy आ जाएगी then u equals to u1 plus u2 हम यह equation देखते है तो हमारे पास u का जो formula होगा वो कितना होगा minus pe u1 है then हम plus करेंगे यह equation pe1 minus cos theta u equals to minus pe pe को 1 से multiply किया pe then minus pe cos theta plus pe minus pe cancel out हमारे पास जो equation बसती है वो है pe cos theta cos theta क्या होता है dot product होता है then हम minus p dot e इसको इस तरह भी लिख सकते हैं दो अपने पास vector quantities है उन vector quantities का अगर dot product है तो इसको बोलते हैं हम scalar product और यह जो quantity आएगी वो भी कैसी होगी scalar होगी लेकिन अगर हम बोलें कि दो vector quantities है उनका vector product हो रहा है या फिर cross product हो रहा है then जो quantity आएगी equal में वो भी कैसी होगी vector quantity होगी अब आगे देखते हैं हमारे पास formula आगया है final formula हमारे पास यह है तो p dot e यह क्या है total potential energy है किसके लिए electric dipole के लिए जब इसको हम infinity to electric field तक लेकर आते हैं electric field के against work हो रहा है तो जितना भी work होगा वो energy की form में store हो जाएगा हमारे पास final energy आती है u equals to minus p dot e अब इस पर हम conditions apply कर सकते हैं वो conditions देख लेते हैं first condition क्या है देखिए हमारे पास जो formula है वो क्या है u equals to minus p e cos theta cos theta में हमें 3 conditions देखने को मिलती है कौन-कौन सी if theta equals to 0 degree if theta equals to 90 degree and if theta equals to 180 degree अगर sin theta के बात करें तो हम 2 condition वहाँ पर लेकर चलते हैं 0 degree and 90 degree क्योंकि वापिस जब हम 180 लेते हैं तो वही sin 180 and sin 0 क्या होता है 0 value देता है लेकिन cos 180 की बात करें तो वो कितनी value देता है minus 1 value देता है जो की different condition then cos theta अगर आती हमारे पास formula में आ रहा है तो हम theta equals to 0, 90 and 180 degree तीनों conditions अप्लाई करते है minus PE formula हमारे पास आता है first condition second condition theta equals to 90 degree पुट करेंगे cos 90 की value होती है 0 U हमारे पास potential energy आती है 0 third equation apply करेंगे theta equals to 180 degree cos 180 degree equals to minus 1 formula में पहले से minus है minus minus हो गया plus U हमारे पास आता है plus PE अब देखें हमारे पास 3 condition है first condition ये minus में है second condition हमारी 0 है third condition positive है तो minimum condition कौनसी हुई हमारे पास minimum हमारे पास potential energy आती है minus PE maximum हमारे पास value आती है PE अब इसमें से बात करनी है कि dipole जो है वो stable equilibrium and unstable equilibrium में रहता है तो कौनसी condition stable equilibrium की है और कौनसी unstable equilibrium की है तो देखें हमारे पास formula है minus PE तो इसी अगर condition में formula के according हम देखें तो ये value हमारे पास आती है minus है यहां भी और यहां भी क्या है minus है then ये जो condition होगी ये जो condition होगी वो stable equilibrium की होगी equilibrium की होगी जब dipole जो है वो electric field में stable equilibrium में होता है तब minus PE आता है अगर हम इसकी बात करें तो ये जो है वो condition है unstable equilibrium unstable equilibrium तो आज हमने ये पढ़ा की अगर dipole को infinity से electric field में electric field के against लेकर आते हैं तो जितना work done उसको लाने में हुआ वही work done उस electric field में potential energy के form में store हो जाता है वही potential energy हमने निकाली सबसे पहले बात की हमने minus Q charge को लेकर आते हैं तो उसको ज़्यादा distance cover करनी पड़ती है as compared to plus Q then minus Q के लिए जितना work done हुआ वही क्या हो जाएगा U1 potential energy एक हमें external work और करना पड़ेगा जब dipole को हम rotate करते हैं electric field में then कितना work आता है previous video lecture में हमने समझ लिया था और उसका answer है PE1 minus cos theta ये हो गया हमारे पास potential energy U2 U1 and U2 को जब हमने plus किया तो total जो work आया या फिर total जो potential energy store होगी electric field में किसके लिए dipole के लिए तो वो कितनी होगी हमारे पास minus PE इसका final answer आता है इस पे हम 3 conditions अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि cos theta है हमारे पास तो minimum and maximum जो condition होगी वो minus plus में उसमें रहती है तो यहाँ minus जो है वो minimum हो जाएगी और यहाँ जो plus है वो maximum हो जाएगी अब इसको हम कहेंगे unstable equilibrium क्योंकि यह just इस equation का उल्टा है यह positive में आ रही है यह negative में आ रही है तो according to this equation अगर हमारे पास कोई value है तो वही क्या होगी stable equilibrium में होगी इसमें कई बार confusion हो जाती है कि minus आ रहा है तो unstable हो सकता है plus आ रहा है तो stable हो सकता है लेकिन हमें देखना है according to final equation तो final equation में minus है minus यहा है तो यह होगी stable equilibrium और plus में है तो just opposite हो गई तो यह हो जाएगी unstable equilibrium तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं next video में next chapter के साथ यह chapter यहाँ पर complete होता है धन्यवाद